हेलो गाइज, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो रोज की तरह हम लोग आज भी लेकर आए हैं मॉर्निंग अपडेट। कौन कौन सी न्यूज़ जो है किस किस न्यूज़पेपर में आज छाई हुई हैं और आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो हम लोग देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, एक एक करके सारी न्यूज़ देखेंगे जो आपकी काम की न्यूज़ है। आप देख सकते हो हेडलाइन कौन कौन सी है हमारे पास, इतनी न्यूज़ को हम लोगों को आज देखना है अंदर। चलिए तो हम लोग देर नहीं करेंगे, स्टार्ट करेंगे। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो या पुराने व्यूवर्स हो, अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कोई भी अपडेट जो सही अपडेट होती है वो आप तक तुरंत पहुँच जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहली न्यूज़ से। देखो सबसे पहली जो न्यूज़ है बेटा एनटीपीसी को लेकर के है। एनटीपीसी एग्जाम जो है ये आपका तेईस जुलाई से फिर से स्टार्ट हो रहा है। जैसा कि आपको पता है कि कई सारे चरणों में एग्जाम ऑलरेडी हो चुके थे, कुछ चरण बचे हुए हैं, उनका एग्जाम होना। तो थोड़ी सी इस न्यूज़ को पढ़ते हैं। लिखा है आरआरबी प्रयागराज के अधीन पचास हज़ार अभ्यर्थी होंगे शामिल। कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर की वजह से लंबित चल रही रेलवे भर्ती बोर्ड की एनटीपीसी परीक्षा की तिथि घोषित कर दी गई है। नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के विभिन्न पदों की परीक्षा का सातवां और आखिरी चरण तेईस जुलाई से शुरू होगा। परीक्षा इकतीस जुलाई तक होगी। आरआरबी प्रयागराज के अधीन इस परीक्षा में पचास हजार अभ्यर्थी शामिल होंगे। दरअसल rrb ntpc की परीक्षा पिछले वर्ष अट्ठाईस दिसंबर से शुरू हुई थी। एक लाख से ज़्यादा पदों में नियुक्ति के लिए एक लाख पच्चीस करोड़ सॉरी एक दशमलव दो पाँच यानी कि एक करोड़ पच्चीस लाख अभ्यर्थियों शामिल होना था। परीक्षार्थियों की भारी संख्या को देखते हुए यह परीक्षा सात चरणों में कराई जाने की। तो कुल मिलाकर आपको कुछ आप जो इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें यही है कि आपकी तेईस जुलाई से आपकी परीक्षा स्टार्ट हो रही है। सातवें चरण की छः चरण की परीक्षा ऑलरेडी हो चुकी थी। अब बात करते हैं एडमिट कार्ड की। तो एडमिट कार्ड जो है एग्जाम के चार दिन पहले आप डाउनलोड कर पाएंगे, यानी अगर तेईस को है तो आप उन्नीस तारीख से इसका डाउनलोड कर पाएंगे। फिर है दस दिन पहले आपका ट्रैवलिंग पास भी जो है जारी हो जाएगा। एक न्यूज साइड में लिखी है, वो आपकी असिस्टेंट प्रोफेसर को लेकर न्यूज है कि दो विषयों में आवेदन से परीक्षा कार्यक्रम तैयार करना चुनौती। प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा आयोग ने परीक्षा तिथि तो घोषित कर दी, लेकिन विषयवार परीक्षा कार्यक्रम अभी जारी नहीं किया गया है। तमाम अभ्यर्थियों ने दो दो विषयों में आवेदन किए हैं। ऐसे में आयोग को परीक्षा कार्यक्रम निर्धारित काफी मशक्कत करनी होगी। बिल्कुल सही चीज है, क्योंकि अगर दो दो विषयों पर किए बहुत सारे बच्चों ने तो उनको ये चीज जरूर ध्यान में रखना कि ऐसा ना हो कि दोनों जो विषय हैं उनके पेपर एक ही दिन हो जाए, क्योंकि भाई अलग अलग करना ही पड़ेगा ना, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। हालांकि इन्होंने परीक्षा कार्यक्रम भी घोषित कर दिया है और सभी बच्चे तैयारी में जुट गए हैं और इधर जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा कराने की भी तैयारी बिल्कुल जोरों तोरों से चलना शुरू हो चुकी है। चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज की, और अगली न्यूज जो है वो हमारी है पीईटी को लेकर के। जैसा कि आपको पता है कि बीस अगस्त इसकी जो है दूसरी डेट जो है घोषित कर दी गई है। इस बार क्या क्या बदलाव है उनको भी हम लोग देख लेते हैं। लिखा है कि मुख्यमंत्री की अनुमति के बाद परीक्षा तिथि का ऐलान। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की समूह गा के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक अर्हता परीक्षा बीस अगस्त को होगी। परीक्षा दो पालियों में आयोजित होगी। आयोग के परीक्षा नियंत्रक दिनेश ने बताया कि परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र जारी करने के संबंध में जानकारी वेबसाइट के माध्यम से अलग से दी जाएगी। शुक्रवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ चयन व भर्ती आयोग के अध्यक्ष के साथ बैठक में 19 अगस्त को परीक्षा कराने पर सहमत बनी थी, लेकिन 19 को मुहर्रम की वजह से परीक्षा तिथि इसे एक दिन आगे बढ़ाने का फैसला हुआ है। अब 20 अगस्त को प्रदेश के समस्त जिलों में परीक्षा होगी। शनिवार को मुख्यमंत्री की अनुमति के बाद इसे संबंधित किया जाएगा। इसमें जो है, अगर मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा और पढ़ लेता हूं। इसको लिखा है, आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा कराने के बाद दिसंबर से पहले दो मुख्य परीक्षाओं का आयोजन कराने की योजना पर काम कर रहा है। सूत्रों ने बताया कि आयोग करीब तीस हजार रिक्त पदों की भर्ती करेगा। पहली मुख्य परीक्षा राजस्व लेखपाल व अन्य समान अर्हता व योग्यता वाले रिक्त पदों के लिए आयोजित की जा सकती है। तो एक जो बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा वो दिखेगा जो पहले कभी नहीं होता, लाइव स्ट्रीमिंग, लाइव स्ट्रीमिंग की बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। ये आप देख लीजिए लाइव स्ट्रीमिंग की। यहाँ पर लिखा है कि परीक्षा केंद्रों की लाइव स्ट्रीमिंग कराने की योजना, आयोग परीक्षा केंद्रों की दो स्तरीय निगरानी की योजना पर काम कर रहा है। पहला, सभी जिलों के लिए वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारियों को बतौर पर्यवेक्षक तैनात किया जा सकता है। ये जिले में उपस्थित रहकर परीक्षा व्यवस्था की निगरानी करेंगे। दूसरा, पूरी परीक्षा सीसीटीवी के दायरे में हो और परीक्षा कक्षों की मुख्यालय से लाइव निगरानी की जा सके। इसके लिए परीक्षा एजेंसियों को जिम्मेदारी देने की योजना है। इसके लिए यहाँ तक एक कंट्रोल रूम बनाया जा सकता है। तो ये जो है बदलाव है। दूसरी एक जो न्यूज़ है उसको भी हम लोग देख लेते हैं। एक न्यूज़ ये है कि महिलाओं और दिव्यांगों को अपनी ज़िले में परीक्षाओं की सुविधा दी जाएगी और इसके साथ साथ में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। और भी एक चीज़ लिखी गई है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के चेयरमैन प्रवीर कुमार ने समूह की प्रारंभिक अर्हता परीक्षा को सफलतापूर्वक व शुचितापूर्ण ढंग से आयोजित करने के लिए प्रदेश के समस्त मंडलायुक्तों व जिला अधिकारियों को पत्र लिखा है। उन्होंने कहा कि किसी भी दशा में ऐसे परीक्षा केंद्रों को न चयनित किया जाए जहां पूर्व में संबंधी अनियमितताएं व नकल आदि की घटनाएं सामने आ चुकी हैं। तो प्रवीण कुमार ने सब जगह जो है बंडल में पत्र जारी कर दिया है कि और ये कहा गया है कि उस सेंटर पर कदापि ही सेंटर नहीं बनेगा और न ही एग्जाम होगा जहां पर पहले कभी भी अनियमितताएं आई या नकल की घटनाएं देखने को मिली हैं, तो ऐसे सेंटर से जो है दूरी बनाए रखना है। तो ये होगी आपकी इतनी न्यूज़। उसके बाद अगर हम बात करते हैं, आज और भी बहुत सारी न्यूज़ है, बहुत खास अपडेट है आपके लिए, जिसमें से एक ये जो है न्यूज़ आपकी जननायक चंद्रशेखर यूनिवर्सिटी बलिया से है। कल शाम को हमने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना दिया था, लेकिन काफ़ी रात में ये वीडियो बनी, लगभग दस साढ़े दस बजे, तो बहुत से व्यूअर्स के पास ये न्यूज़ नहीं गई होगी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज इसको मैं फिर से कर दूं। तो ये यूनिवर्सिटी जननायक यूनिवर्सिटी जो है बहुत ज़्यादा जो है आगे निकल चुकी है। क्यों? क्योंकि b.ed 2020 बैच में इन्होंने सबसे पहले जो है b.ed फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर भी करवा दिया था और जो b.ed सेकंड सेमेस्टर बच्चे हैं उनको प्रमोट भी कर दिया गया है। आप यहाँ पर कॉलम नंबर चार आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। इसमें लिखा है स्नातकोत्तर एवं व्यावसायिक पाठ्यक्रमों के द्वितीय सेमेस्टर के छात्र छात्राओं को प्रथम सेमेस्टर के प्राप्तांकों के आधार पर अंतर्वेशन के माध्यम से तृतीय सेमेस्टर में प्रोन्नत किया जाएगा। यानी कि इनके सेकंड सेमेस्टर की परीक्षाओं को भी प्रमोट कर दिया गया है। बाकी सभी यूनिवर्सिटियां पता नहीं क्या कर रही हैं, सो रही हैं क्या है, उनका तो कुछ भी रिप्लाई नहीं आ रहा है। लेकिन ठीक है, आज आज जो है दिन में आपको राम मनोहर लोहिया की अपडेट मिल जाएगी, क्योंकि आज मुझे वहाँ पे बात करनी है, मुझे नंबर भी मिल चुका है, तो आज बात होगी तो आपको बताया जाएगा कि कैसी क्या चीज़ें हैं। उसके बाद कांस्टेबल भर्ती में नियुक्ति पर निर्णय लेने का निर्देश। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा दो में चयनित अभ्यर्थी को नियुक्ति देने के संबंध में सक्षम प्राधिकारी को निर्णय लेने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने कहा कि अभ्यर्थी से प्रत्यावेदन लेकर उस पर नियमानुसार निर्णय लिया जाए। यह आदेश न्यायमूर्ति प्रकाश पाडिया ने कहा है। ये हालांकि 2018 की न्यूज़ है, तो अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लग रही है तो आप प्लीज़ इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद अगली जो है न्यूज़ वो हमारी पीटी को लेकर के है। जैसा कि आपको पता है कि 20 अगस्त को परीक्षा की डेट घोषित हो चुकी है। साथ में ये भी बताया गया कि जो परीक्षा का रिजल्ट है वो सितंबर में आएगा और कौन-कौन सी भर्तियां इसके बाद होने वाली है उसकी भी यहाँ पर लिस्ट पूरी जारी कर दी गई है। चलिए हम देख लेते हैं। तो 20 अगस्त को आप तो ऊपर ही देख रहे हो, डेट तो अच्छे से क्लियर हो चुका है। सेंटर वगैरह के बारे में मैंने ऑलरेडी बता दिया है। और अर्हता परीक्षा का परिणाम जो है सितंबर में आएगा, ये भी आप मेन हेडिंग पर देख लीजिए। फिर लिखा है कि परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम भी जारी कर दिया गया है। परीक्षा में गलत जवाब पर निगेटिव मार्किंग भी होगी। यूपी में भर्ती महत्वपूर्ण पदों का ब्यौरा, लेखपाल जो है अठहत्तर सौ बयासी पद आएंगे, लिपिक के पचासी सौ पचपन आएंगे, लेखा परीक्षक के तेरह सौ तीन आएंगे, ग्राम विकास के सोलह सौ अट्ठावन आएगा, परिवार कल्याण के बानवे सौ बाईस आएगा, बाल विकास पुष्टाहार के चौंतीस सौ अड़तालीस और नगर निकाय के तीन सौ तिरासी पद आएंगे। तो इतने पद जो हैं वो आने के पूरे पूरे संभावना है। तो आप लोग अगर अच्छे से तैयारी करते हो, लगभग ये तीस हज़ार से ऊपर पद हैं, तो आपका जो है अच्छे से चयन हो जाएगा। आप लोग अच्छे से पढ़ाई करते हुए चलिए। उसके बाद में अगर हम बात करें, यहाँ पर सारी चीज़ें लिख दी गई हैं कि अब की बार पाठ्यक्रम में जो है कि इंग्लिश भी अनिवार्य की गई है, यानी कि आपके सिलेबस में अंग्रेजी भी है। पहले क्या होता था कि जब भी कोई स्टेट की वैकेंसी आती थी तो उसमें इंग्लिश नहीं होता था, उसमें हिंदी होती थी। लेकिन अब की बार क्या किया गया कि अंग्रेजी को भी शामिल कर दिया गया। अगर आप लोग कहेंगे तो आपके लिए मैं पूरा सिलेबस जो है आपके लिए लेकर मैं आ जाऊंगा, ठीक है। और पूरे जो इसमें है बताया भी गया है कि सौ अंकों की होगी ये परीक्षा। चलिए, तो सौ अंक यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि पूरा यहाँ पर हर एक चीज़ ब्यौरा लिख दिया गया है। तो अब आपको कोई भी संशय नहीं होना चाहिए कि पेपर कब होने वाला है। देखो, पेपर तो डेट आपकी 20 अगस्त आ गई है, सितंबर में आपका रिजल्ट आ जाएगा और अक्टूबर में ये सारी भर्तियां देखने को मिल सकती हैं जो आपके सामने लिस्ट है। इसलिए पढ़ाई करिए, जान लगा दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है आप लोगों को, ठीक है। चलिए, तो इतनी सारी आज अपडेट थी और मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारी अपडेट बहुत ज़्यादा पसंद आई होंगी। तो अगर पसंद आया है तो लाइक तो करना ही करना है और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करना है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।